वीडियो पे आप सभी का स्वागत है। ये एक Android 13 based custom ROM है। इस वीडियो पे हम आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप digi4t3ch चैनल के साथ चारों अल्टरनेटिव चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करें। मेरे चैनल के अबाउट एंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको सारे सोशल प्लेटफॉर्म के लिंक्स मिलेंगे, प्लीज़ उन्हें भी जाके सब्सक्राइब, शेयर, फॉलो वगैरह कर लें। मेरे चैनल पे आप प्लेलिस्ट की मदद से काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस देख सकते हैं, जिस पे आपको टेक्नोलॉजी एक्सप्लेन मिलेंगे, टेक्नोलॉजी अपग्रेड, टेक्नोलॉजी की reviews, gadget, product review, purchase guide and sale के वीडियो और टेक्नोलॉजी एक्सप्लेन के वीडियो मिलेंगे। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ आप शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल, सोशल प्लेटफॉर्म्स पे, ताकि मेरा चैनल जल्दी से मोनेटाइज हो पाए। और ये उन सभी यूज़र्स के लिए काफ़ी बेनिफिट वाला चैनल है जिन्हें टेक्नोलॉजी पसंद है और वो हिंदी पे इस चैनल के, के माध्यम से डिटेल्स को जानना चाहते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपने वीडियो पे। अब उसके लिए मैं आपको रोम के अबाउट पे ले चलता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आप देखिए एंड्रॉयड 13 बेस्ड ये कस्टम रोम है। 5 फरवरी 2023 का सिक्योरिटी पैच है। 4.14 स्लीपी कर्नल यूज़ किया गया है। अगर मैं बैक ले जाके दिखाऊं तो ये रहा टकीला ओएस का लोगो। यहाँ पर आपको दिख रहा है डिवाइस दिख रहा है। टकीला वर्सन है जो इस रोम का बिल्ड आया है वो है 23 फरवरी 2023 का, ठीक है। यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर मिल रहा है। ये एक जी एफ बिल्ड रोम है, यानी कि इसमें आपको कोई वनीला बिल्ड नहीं मिलने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको क्विक टाइल्स दिखाता हूँ। ये रहा क्विक टाइल्स, जिसमें आप देख सकते हैं और एडिट में जाके और क्विक टाइल ऐड करें या फिर रिमूव, रीअरेंज वगैरह आप कर लीजिएगा। बॉटम पे आपको शटडाउन बटन दिखेगा। इसके अंदर आपको रीस्टार्ट के अंदर एडवांस रीस्टार्ट वाला भी मेनू देखने को मिल जाएगा। सेटिंग्स का मेनू है, ठीक है। स्वाइप अप अगर मैं आपको करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ये रहा है ऐप्स। लेफ्ट पे आपको गूगल पेज मिलने वाला है, राइट में जो आप ऐप इंस्टॉल करते जाएंगे वो आएगा। अगर आप होम स्क्रीन के वॉलपेपर को प्रेस करेंगे तो होम सेटिंग्स आएगा, यानी कि क्विक स्टेप वाला ही लॉन्चर है जिसे टकीला लॉन्चर के नाम से रीनेम किया गया है। फिर से आप टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको विजिट्स मिलेगा और ये एक जी एफ बिल्ड है तो काफ़ी सारे आपको विजिट सपोर्ट्स मिल जाएंगे जिसे आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से सेट कर लीजिएगा। इसके बाद फिर से आप इसे टाइप करेंगे तो वॉलपेपर एंड स्टाइल्स के अंदर आपको dark theme and theme based icon app grid दिया गया है। चेंज वॉलपेपर में अगर मैं लेके जाऊं आपको तो 3-4 वॉलपेपर आपको दिए गए हैं। तो सभी जो वॉलपेपर है वो टकीला ओएस के आइकॉन को सर्टिफाइड करते हैं। आप थर्ड पार्टी वॉलपेपर भी ईजिली सेट कर सकते हैं। अब हम आते हैं अपने रोम के Review पे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करेंगे, प्ले स्टोर सर्टिफाइड है, ठीक है। गूगल फ़ोटोज़ अनलिमिटेड स्टोरेज के साथ आएगा। गूगल डायलर मिला है तो कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट देगा। उसके लिए आप टी टी एल एक्स यूज़ करें।
यहाँ पर प्रीफर्ड इंजन के अंदर या तो टी टी एल एस रखें या मी ए आई स्पीच इंजन आप रखेंगे तो कॉल रिकॉर्डिंग का अनाउंसमेंट हट जाएगा, बाकी आप उसी डॉलर पे कॉल रिकॉर्डिंग का बेनिफिट ले पाएंगे। पोर्ट ऐप की बात करें, जैसे कि मी कैलेंडर ऐप अच्छे से काम कर रहा है, इसका वीडियो के, के नीचे आपको लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन के नीचे, वहाँ से यूज़ कर लेना। अब आपको बता दूँ कि मी गैलरी ऐप जो है ये भी अच्छे से काम कर रहा है, इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है, साथ में मी वीडियो ऐप की। अब बात करते हैं यूट्यूब का वेंसेंट वाला भी ऐप अच्छे से काम करता है और नॉर्मल यूट्यूब भी काम करता हुआ मिल जाएगा। साइड लोड एप्लीकेशन ऐप जैसे कि साई, वो भी अच्छे से काम कर रहा है। अब हम चलते हैं डिफ़ॉल्ट कैमरा का, तो डिफ़ॉल्ट कैमरा आपको मी वाला ही देखने को मिल रहा है, ये भी अच्छी बात है, तो आपको वो वाला भी मिल जाएगा। समी का 8.4 जी कैम यूज़ कर सकते हैं आप, या एल एम सी 8.4 जी कैम भी आप यूज़ कर सकते हैं। सिक्योरिटी के लिए आप ब्रेव ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं जो एड ब्लॉकर और कुकी ब्लॉकिंग के साथ आता है बाय डिफ़ॉल्टली। जो प्ले स्टोर पे मी ऐप अवेलेबल है जैसे कि Mi calculator, Mi file manager, Mi remote या मी शेयर वगैरह, ये भी आप अच्छे से यूज़ कर पाएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। डायनेमिक आइसलैंड की बात करें तो ये आपको आई फोन फोर्टीन प्रो वाला फीचर्स देगा, बिल्कुल as it is dynamic island provide करेगा। और अगर मैं क्लॉक में आपको इसे स्टॉप वॉच के साथ ऑन करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं, जैसे मैंने स्टॉप वॉच ऑन किया, अब मैं इसे बैक लेता हूं तो अब यहां पर आप डायनेमिक आइसलैंड पे इसका बिहेवियर नोटिस कर सकते हैं। उसके लिए बस आपको यहां से एक्टिवेट करके इसे ड्रॉप आउट मार देना है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि यहाँ से अब हम चलते हैं अपने दूसरे ऐप के रिव्यूज़ पे, जैसे कि यहाँ पर आप हाई क्वालिटी वॉलपेपर के लिए जेट्स ऐप का बेनिफिट ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा ऐप है। यहाँ पर आपको हाई क्वालिटी वॉलपेपर्स मिल जाएंगे और इनके ऐप के अंदर आपको wallpaper, video wallpaper, ringtone, notification sound सभी चीज़ मिल जाएंगे। आप यहाँ कैटेगरीज पे जाके अपने ज़रूरत वाले वॉलपेपर्स भी यूज़ कर सकते हैं या फिर सर्च पे भी आप डायरेक्ट जाके सर्च कर सकते हैं। तो ये ऐप हो गया। टिकटॉक चाइनीज़ वाला वेरिएंट अच्छे से काम करता है, साथ में रिकॉर्डिंग, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए जो एक्स रिकॉर्डर ऐप मैं यूज़ कर रहा हूँ वो भी अच्छे से वर्किंग है। स्पीड टेस्ट की बात करें ओकला की तो अच्छे से काम कर रहा है, नेटवर्क कनेक्टिविटी में किसी प्रकार का इशू नहीं है। मी डाउनलोडर ऐप की बात करें तो ये जो ऐप है इसकी मदद से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एम आई क्या नया करने की तैयारी कर रहा है। इस चीज़ के लिए आप यहाँ पर से उनके टेक न्यूज़ देख सकते हैं, न्यूज़ भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं या वो कौन सी नई प्रोडक्ट रिलीज़ कर रहा है। ऐप्स की बात करें तो आप जो एम आई के ऐप यूज़ कर रहे हैं उसका अगर अपडेट अवेलेबल होगा तो वो यहीं पर डिटेक्ट हो जाएगा। इसके बाद हिडन फीचर्स भी आप यहाँ से एम आई का कुछ ऑप्टिमाइज़ कर पाएंगे, तो ये उसके लिए काफ़ी बेनिफिट वाला चीज़ है। अब बात करते हैं मी रिमोट भी वर्किंग रहेगा।
कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। अब इसके साथ मैं आपको बता दूं कि जैसे कि बाकी गूगल ऐप्स भी वर्किंग है। अब हम चलते हैं फ़ोन के सेटिंग्स पे और यहाँ पर आप देखिए इस तरीके का यूज़र इंटरफेस आपको मिल रहा है। टकीला ओ एस सेटिंग्स जो है इस पर हम लास्ट पे आएंगे। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर वोल्टी अच्छे से काम कर रहा है, वाईफाई कॉलिंग काम कर रहा है और वाईफाई का 2.4 गीगाहर्ट्ज़ एंड 5 गीगाहर्ट्ज़ वाला दोनों वेरिएंट अच्छे से काम करता हुआ मिलेगा। हॉटस्पॉट भी वर्किंग है, ब्लूटूथ टेंडरिंग भी वर्किंग मिलने वाला है। इसके बाद प्राइवेट डीएनएस के अंदर आप ऐड ब्लॉक करने के लिए D N S dot ad guard dot com select कर लीजिएगा। 70% तक के ऐड आपके ऐसे ही ब्लॉक हो जाएंगे बिना कुछ एक्सपेरिमेंट किए हुए। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर अगर मैं आपको लेके चलूँ तो यहाँ पर कास्ट वर्किंग रहेगा। ब्लूटूथ की बात करें तो मीडिया पे भी वर्किंग है एंड कॉलिंग पे भी वर्किंग है ब्लूटूथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ऐप्स में कुछ नहीं है बताने लायक। अगेन यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा तो केवल यही है कि डिफ़ॉल्ट ऐप्स के अंदर आप लॉन्चर देख लीजिएगा, Tequila launcher basically quick step launcher है जिसे रीनेम किया गया है। इससे बाहर हम चलते हैं। बैटरी की बात करें तो बैटरी बैकअप को सेट होने के लिए टाइम लगेगा, ठीक है। अगर आप कम से कम 8 से 10 घंटा इस रोम को दीजिए, है ना, तब आपको बैटरी बैकअप अच्छा दिखेगा। जैसे आप तुरंत रोम को फ्लैश करेंगे तो यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप दिखाएगा 90% में भी साढ़े तीन घंटा चार घंटा का बैटरी बैकअप है ऐसा दिखाएगा। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि 93% एक घंटा स्टैंड बाई पे आप केवल 7% ड्रॉप हुआ है और 14 घंटा रिमेनिंग है। तो इस तरीके से, और बाकी मैंने स्क्रीन ऑन टाइम यूज़ भी किया है। तो बैटरी बैकअप डिसेंट है, चार्जिंग ओके है यार, 15 वॉट तक की चार्जिंग मान लीजिए आप, स्लो ही है, है ना। 33 वॉट तक की चार्जिंग तो किसी भी कस्टम रोम में मुझे नसीब नहीं हुई है सिवाय M I U I stock ROM या फिर पोर्ट रोम जो एम आई का आता है उसके अलावा, ठीक है। सभी कस्टम रोम्स में किसी में भी मैक्सिमम मैंने 20 वॉट से ज़्यादा कस्टम रोम पे रिसीव किया ही नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बैटरी हो गया। स्टोरेज की बात करें तो सिक्सटीन जी बी डेफिनेटली लेगा, हर एक रोम लेता है, इसमें कोई नई बात नहीं है। इससे आगे बढ़ते हैं, साउंड्स एंड वाइब्रेशन के अंदर डिफ़ॉल्ट जो भी दिया जाता है वो तो है ही। मी साउंड इन्हेंसर आपको दिया गया है, clear speaker and haptic feedback दे दिया गया है, जिसका बेनिफिट आप ले सकते हैं। डिस्प्ले के अंदर अगर मैं आपको लेके चलूँ, यहाँ भी कुछ नया नहीं है बताने लायक, जो ट्रेडिशनल होता है, एडेप्टिव ब्राइटनेस वगैरह, स्क्रीन ऑन टाइम है या फिर है कलर वगैरह है, night light, minimum refresh rate यहाँ पर आप दिया गया है, जिसे फोर्सफुली मैंने वन ट्वेंटी हर्ट्स रख दिया है, ठीक है। तो ये सब चीज़ आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। वॉलपेपर एंड स्टाइल मैंने ऑलरेडी आपको दिखा दिया है होम स्क्रीन से ही। एसेबिलिटीज़ के अंदर अगर आपको केवल एक्स्ट्रा डीम मिलना है, सिस्टम कंट्रोल के अंदर पावर बटन एंड कॉल मिलेगा एंड सबसे लास्ट पे आपको यहाँ मिल जाएगा कैप्शन प्रेफरेंस। बस इतने ही तीन ही सेटिंग्स हैं। प्राइवेसी, सिक्योरिटी, सिक्योरिटी में आपको दिखा दूं कि रोम इनक्रिप्ट ही है।
और सभी रोम्स आपको इनक्रिप्ट ही मिलता है, नॉट इनक्रिप्ट वाला प्रोसेस काम करता ही नहीं है। और फ्यूचर में और जैसे जैसे हाईटेक रोम्स रिलीज़ होते जाएंगे, एंड्रॉयड 14 आएगा गूगल की तरफ से, उसमें आपको अभी कुछ ले, लेटेस्ट लीक आया कि आप थर्ड पार्टी एपीके भी एक्सेस नहीं कर पाएंगे फॉर सिक्योरिटी रीजंस, ठीक है। इसके बाद लोकेशन, सेफ्टीज़, ये सब वर्किंग है। डिजिटल वेलबींग की बात करें तो काफ़ी अच्छे से काम करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे बाहर अगर हम चलते हैं सिस्टम्स पे, तो सिस्टम पे आपको जेस्चर के अंदर बस यही क्विक कैमरा, थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट और सिस्टम जेस्चर बस दिया गया है। सिस्टम अपडेटर जो है वो वर्किंग है, चेक फॉर अपडेट करता है। अब फरवरी के बाद जब मार्च महीने का ओटीए अपडेट हमें देखने को मिलेगा तभी पता चलेगा कि कितने अच्छे से तरीके से काम कर रहा है। अभी ये चेक फॉर अपडेट आप प्रेस करेंगे तो वर्किंग है, अच्छे से डिटेक्ट करता है, ठीक है। इससे बाहर अगर मैं आपको लेके चलूँ तो डेवलपर ऑप्शन पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो रैम अप्रॉक्स फिफ्टी परसेंट तो यूज़ करेगा ही करेगा। सम टाइम ऐसे भी हो जाता है कि 55% तक भी चले जाता है, बट फिर भी आपके पास 50% रैम तो फ्री मिलता ही है, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ टकीला ओएस सेटिंग। ये बेसिक मिनिमलिस्टिक लेवल के ऑप्टिमाइज के साथ आता है ये ऑपरेटिंग सिस्टम। तो स्टेटस बार के अंदर मैं अगर आपको दिखाऊँ तो देख सकते हैं आप डेट के आगे कोई ए एम पी एम का भी ऑप्शन आप नहीं ला सकते। तो आइकॉन डबल टैप और बैटरी के अंदर भी बच्चों जैसे केवल दो मेनू दिया गया है, सर्कल एंड टेक्स्ट। तो ये इतने ज़्यादा बेसिक लेवल का कस्टमाइजेशंस के साथ आता है कि बोलने बस का है कि हाँ यार मैंने कस्टमाइजेशन आपको दिया है, ठीक है। अब आप देखिए स्टेटस बार मैंने दिखा दिया है। लॉक स्क्रीन के अंदर भी केवल एक मेनू है, डबल टैप टू स्लीप। इसके बाद बटन्स की बात करें तो एडवांस रिस्टार्ट एक ही मेनू दे के ख़त्म कर दिया है। नोटिफिकेशन में एनाउ नोटिफिकेशन है। मिसलेनियस की बात करें तो सिक्योरिटी फ्लैग वाला ऑप्शन है, यानी कि यूपीआई पेमेंट का आप स्क्रीनशॉट लेके शेयर कर सकते हैं, और बैटरी एस्टिमेट है। तो कुछ है इसमें नया और कस्टमाइजेशन लेवल की तो बात ही नहीं है, सब चीज़ ऐसी ही सिंपल ही है। तो इस टाइप का ही रोम आपको इसमें मिलता है, तो ध्यान रखिएगा ये वाला जो रोम है। Please digi4t3ch चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद चारों चैनल को भी सब्सक्राइब करें और मेरे सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे मुझसे कनेक्ट हों। साथ में चैनल के प्लेलिस्ट को देखना ना भूलें। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, आपसे रिक्वेस्ट है, ताकि मेरा चैनल जल्दी से मोनेटाइज हो पाए और मैं आपके लिए और भी अच्छी इंटरेस्टिंग कंटेंट जल्द से जल्द लेके आ पाऊँ। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, have a nice day, good bye.